हेलो दोस्तों, नमस्कार। एक बार आपका BMOS में फिर से स्वागत है। तो दोस्तों, आज के दिन कोफोर्ज कंपनी में बहुत बड़ी मतलब सेलिंग देखी गई है, जिसकी वजह से गिरावट हो गई है, उसमें कम से कम छः से सात परसेंट की गिरावट देखी गई है, ठीक है। तो हम उसके बारे में जानने की कोशिश करेंगे कि एक्चुअली में हुआ क्या है, किसने बेचा है, किसने खरीदा, कितने परसेंट की, ठीक है, और कौन बेच सकता है, कौन खरीद सकता है। तो सबसे पहले हम कोफोर्ज की कंपनी की अबाउट फंडामेंटली चेक कर लेते हैं, उसकी बैलेंस शीट देख लेते हैं, ठीक है, क्योंकि कुछ लोग बहुत ज़्यादा परेशान हो रहे हैं जिनके पास ये शेयर हैं, ठीक है। तो परेशान होने की बात भी है क्योंकि शेयर एक दिन में सात परसेंट गिर रहा है, तो परेशान की तो डेफिनेटली बात है। सो प्लीज़ परेशान होने की बात नहीं है, हम इस वीडियो में जानने की कोशिश करेंगे कि आखिर करना क्या है। तो अबाउट कंपनी को आपको पता है, कोफोर्ज कंपनी आईटी सेक्टर की बहुत बड़ी कंपनी है। Coforge is Indian and IT service company providing end-to-end software solution and service. IT, it is among the top 20 Indian software exporter, मतलब इंडिया के टॉप 20 इंडियन सॉफ्टवेयर एक्सपोर्टर, मतलब सॉफ्टवेयर एक्सपोर्ट करती है बाहर, ठीक है, ग्लोबल अदर कंट्रियों में, जिसमें से आप देख पा रहे हो global customer include British Airways, the ING group, C investment, Sabre, Sita over the years, ठीक है। तो ये बहुत सारी कंपनी में मतलब बाहर भी काम करती है। इसका मार्केट कैप देखोगे लगभग लगभग छब्बीस हज़ार करोड़ का मार्केट कैप है। आरओई भी काफ़ी अच्छा है, उन्नीस परसेंट का, ठीक है। तो काफ़ी अच्छी कंपनी है। कंपनी के पास डेट की बात करें तो कंपनी के पास डेट भी बहुत कम है। Company is expected to good quarter, company health dividend मतलब डिविडेंड डिविडेंड भी बहुत अच्छा देती है। आईटी सॉफ्टवेयर की कंपनी है, एम्फासिस है, एल एन टी है, टाटा एलेक्सी है, परसिस्टेंट है, ओरेकल फाइनेंसेस है, टनल प्लेटफॉर्म है, कोफोर्ज है, इनके पीयर कंपैरिजन में आती है, ठीक है। और इसका हम सेल्स की बात करें तो एवरी ईयर एवरी क्वार्टर आप देख पा रहे हो इसकी सेल्स में काफ़ी अच्छी ग्रोथ है, ठीक है। तो ग्रोथ भी है, ग्रोथेबल कंपनी है। और नेट प्रॉफिट की बात करें तो नेट प्रॉफिट भी आप देख पा रहे हो स्क्रीन पे बढ़ता ही जा रहा है, एक सौ बाईस, एक सौ तैंतीस, एक सौ चौबीस, एक सौ सैंतालीस, एक सौ चौरासी करोड़, ठीक है, ये भी बढ़ता जा रहा है, ठीक है। और प्रॉफिट और लॉस देखते हैं, सेल्स देखो आप ईयर वाइज देखो, ईयर वाइज भी इसकी सेल्स कितनी बढ़ती जा रही है। आप देखोगे इसमें 2010 से 914 करोड़ की सेल्स थी और अभी कहाँ पहुँच गई मार्च 2021 में छियालीस सौ तिरसठ करोड़ की सेल्स, काफ़ी अच्छी है, ग्रोथ है सेल्स में, ठीक है। और नेट प्रॉफिट की बात करते हैं, नेट प्रॉफिट भी बढ़ता ही जा रहा है, पाँच सौ सतासी करोड़ पर पहुँच गया है, कहाँ से 126 करोड़ से, ठीक है। और सी ए जी आर काफ़ी अच्छा है, कंपाउंडेड सेल्स ग्रोथ, सेल्स में भी अच्छी ग्रोथ है, ठीक है। स्टॉक प्राइस का सी ए जी आर काफ़ी अच्छा है, तैंतीस परसेंट का है, दस साल का, पाँच का उनसठ परसेंट का, थ्री ईयर का सैंतालीस परसेंट का, वन ईयर का छप्पन परसेंट का सी ए जी आर बहुत ज़्यादा होता है। बैलेंस शीट रिजर्व कंपनी के पास देखोगे चौबीस सौ सोलह करोड़ का रिजर्व पड़ा हुआ है। बोरोइंग की बात करें तो केवल पाँच सौ इकतीस करोड़ ना के बराबर है, ठीक है। कुछ इतना इस इतनी बोरोइंग को कुछ कर्ज नहीं कहा जाता है। लायबिलिटी और टोटल एसेट बराबर है कंपनी के पास। कैश फ्लो की बात करें तो कंपनी के पास नेट कैश फ्लो फिलहाल माइनस में हो गया है, ठीक है। इससे पहले मार्च 2020 में पॉजिटिव में था, तो ये इससे कोई फर्क नहीं पड़ने वाला है। शेयर होल्डिंग की बात करते हैं, शेयर होल्डिंग पैटर्न की, तो आप देखोगे प्रमोटर्स के पास इसकी हिस्सेदारी पहले थी तैंतीस परसेंट। देखो मैं आपको शेयर होल्डिंग पैटर्न इस पर आपको ध्यान देने की ज़रूरत है। मार्च 2019 में प्रमोटर्स के पास 30 परसेंट की हिस्सेदारी थी, लेकिन इसके बाद प्रमोटर ने हिस्सेदारी बढ़ाई और सितंबर 2019 में ही कहाँ पहुँच गई, सत्तर परसेंट की, ठीक है, सत्तर, और जून 2020 में seventy point three two percent की, ठीक है। उसके बाद प्रमोटर ने अपनी हिस्सेदारी घटाई है थोड़ी सी, और घटा करके अभी दिसंबर 2021 में कहाँ पहुँच गई है, forty nine point nine seven, लगभग पचास परसेंट की हिस्सेदारी प्रमोटर के पास है। एफ I I के पास देखो, एफ I I ने अपनी हिस्सेदारी बढ़ाई है बीस, कहाँ से? पैंतीस से उन्होंने कहाँ पहुँचा दी है, बीस, twenty zero, twenty point six seven और उसके बाद नाइन्टी। और डी I ने भी अपनी हिस्सेदारी बढ़ाई है बीस, twenty point twenty nine percent की हिस्सेदारी, ठीक है। तो इसके प्रमोटर्स की बात करें तो प्रमोटर्स आप देखोगे हर्षट बीवी और नेटी लिमिटेड, ये इसके प्रमोटर्स के हैं, मालिक हैं जो भी हैं, ठीक है। तो ये इसके प्रमोटर्स हैं, ठीक है। तो देखो दोस्तों, सबसे पहले मैं बता दूं, ये जो बेचा बाची शेयर परसेंट की जो होती है कंपनियों में, जो शेयर एक्सचेंज की जाते हैं, इक्विटी बेची जाती है, तो कोई बात नहीं है, प्रमोटर्स भी कई बार अपनी हिस्सेदारी घटा बढ़ा कर लेते हैं, ठीक है। तो इससे आपसे डरने की जरूरत नहीं है। मैं इसीलिए आपको सबसे पहले प्रमोटर्स की हिस्सेदारी पर ध्यान देने की बोला था। तो डेफिनेटली कंपनी फंडामेंटली बहुत ही स्ट्रांग है, ठीक है। अब हम इसके चार्ट की तरफ चलते हैं। कंपनी का चार्ट की अगर हम बात करते हैं तो आप देखोगे कंपनी में आज सात परसेंट की गिरावट देखी गई है, सात परसेंट की गिरावट। और मैक्सिमम चार्ट अगर हम बात करते हैं तो मैक्सिमम में ये शायद 2020 में ही आई थी। देखो नेटवर्क थोड़ा सा स्लो है तो दिक्कत हो रही है, मैं आपको दिखाने में थोड़ा सा प्रॉब्लम है। तो हाँ, ये कब आई थी, 21 अगस्त 2020 को आई थी, ठीक है। तो अभी तक इसने पैसा अच्छा काफ़ी रिटर्न अच्छा कर रखा है, रिटर्न दे रखा है, ठीक है। पैसे को डबल कर रखा था, वैसे गिरावट हो गई है, इसलिए ये एक सौ तेरह परसेंट का दिखा रहा है। तो दोस्तों डेफिनेटली कंपनी बहुत अच्छी है और मार्केट कैप आपको बता दिया पच्चीस हज़ार करोड़ का मार्केट कैप है, लेकिन गिरावट गिरावट आज इसमें देखी जा रही है। वैसे तो सिक्स मंथ से ही इसमें गिरावट देखी जा रही है, ठीक है, लेकिन वन ईयर वन ईयर में देखते हैं तो तब भी फिफ्टी परसेंट का इसमें मतलब पैसे को फिफ्टी परसेंट का, फिफ्टी फाइव परसेंट का रिटर्न दे रखा है इसने। और लेकिन अभी हम इसकी गिरावट की बात करें तो आप देखोगे B S C B S C bulk deal, Coforge promoters dump साठ lakh share, stock tank seven percent, Coforge dip six percent after ten percent equity changes hands on B S E. मतलब बी एस ई की साइड पर बी एस ई के थ्रू इसमें टेन परसेंट इक्विटी, मतलब जो कंपनी के टोटल इक्विटी है सौ परसेंट किसी इक्विटी होती है, उसका total ten percent equity change किया गया है, मतलब इधर से उधर किया गया है, ठीक है, हैंड हैंड्स में किया गया, किसी के हैंड में, मतलब किसी ने बेचा है, किसी ने खरीदा है। तो इसको हम थोड़ा सा अंदर डिटेल में जाके पढ़ने की कोशिश करते हैं कि आखिर हुआ क्या है।
तो आप स्क्रीन पर देख पा रहे हो, share of Coforge dipped six percent after चौबीस सौ बयालीस सौ sixty on the BSE in Thursday intraday trade percent ten percent of the total equity of the information technology IT sector company है। Consulting and software company change hands on BSE. BSE की साइड पर जाकर के टेन परसेंट इक्विटी बेचे गए हैं, शेयर्स बेचे गए हैं, किसके? टोटल परसेंट, टोटल इक्विटी के टेन परसेंट। तो around six point one eight million equity share, ठीक है, इतने शेयर बेचे गए हैं, रिप्रेजेंटिंग ten point one four percent. मतलब जो इतने six point one eight million share जो बेचे गए हैं वो इतनी परसेंट स्टेक, इतनी परसेंट के हैं वो टोटल, जो टोटल हमारी सौ परसेंट जो इक्विटी होती है उसके ये ten point one four percent है टोटल इक्विटी ऑफ कोफोर्ज, ठीक है। Change on the counter on the BSE, BSE के एक्सचेंज पर ये शो किया गया है, ठीक है। The name of the buyers and sellers could not be secret and immediately. अभी तक किसने बेचा है और किसने खरीदा है इस बात का भी अच्छे से पता नहीं चला है, लेकिन मैं आपको बता दूँ हर्स्ट बीवी, जो भी मैंने आपको प्रमोटर्स दिखाए थे, कौन थे? Hearst BV. The promoter of Coforge held 49% stake in the company at the end of December 2021. The shareholding pattern data show in the previous calendar in 2021, Hearst BV had sold 8.35 million share via block deals in the past 3 month, ठीक है। तो ये दिखा रहा है कि जो इसके प्रमोटर हैं हर्ष बीवी हैड सोल्ड, बेच चुके हैं कितना, 8.35 मिलियन। अब जो आपने अभी देखा ही था शेयर होल्डिंग पैटर्न में कि प्रमोटर की हिस्सेदारी घटती आ रही थी, ठीक है, तो वही बता रहा है ये पास्ट थ्री मंथ में इतने मिलियन शेयर, आठ, eight point three million share बेच चुके हैं। कौन? प्रमोटर्स। प्रमोटर्स कौन थे? हर्ष बीवी, ठीक है। तो stock has under perform the market by falling 90% as compare to 5% decline on the S and P B S C Sensex, ठीक है। तो ये है मेन बात। तो आपको दोस्तों मेरे हिसाब से घबराने की ज़रूरत कोई नहीं है, ये प्रमोटर्स हैं, मालिक है कंपनी के, तो इन्होंने अपनी हिस्सेदारी हो सकता है घटाई हो, ठीक है। तो आपको डरने की ज़रूरत नहीं है, कंपनी फंडामेंटली बहुत ही स्ट्रॉन्ग है, बैलेंस शीट भी बहुत ही स्ट्रॉन्ग है, कंपनी की सेल्स भी बहुत ही स्ट्रॉन्ग है, तो कोई बात नहीं। हमने अभी देखा था कि सबसे पहले इसकी प्रमोटर की जो हिस्सेदारी थी 33% थी, उसके बाद 70% हिस्सेदारी, हिस्सेदारी पहुंच गई थी। तो हो सकता है प्रमोटर्स थोड़ी बहुत हिस्सेदारी फिर अपनी घटा रहे हो, ठीक है। तो इससे आपको डरने की ज़रूरत नहीं है, जिनके पास शेयर हैं सो डेफिनेटली इसको होल्ड कर सकते हैं, आपको डरने की ज़रूरत नहीं है। तो जैसे कि कंपनी ने पिछले तीन महीने में शेयर, शेयर को बेचा था, तो क्या कंपनी डूब गई, ख़त्म हो गई? नहीं हुई ना, फिर भी कंपनी ने रिटर्न निकाल के दिया ही है ना।
कंपनी ने रिटर्न तो निकाल के दिया है फिर भी, ठीक है, और सेल्स भी हो रही है, तो आपको डरने की जरूरत नहीं। जिनके पास शेयर है प्लीज़ उसको होल्ड करें, ठीक है। ये बेच, ये कंपनी के शेयर तो होते ही खरीदने और बेचने के लिए हैं, बस हम तो ये देखना होता है कि कंपनी स्ट्रॉन्ग है कि नहीं, तो कंपनी तो स्ट्रॉन्ग है, स्ट्रॉन्ग है, बाकी आप अपने लेवल पर रिसर्च कर लेना, ठीक है दोस्तों। तो अब हम नेक्स्ट बात करते हैं एक्साइड इंडस्ट्री। काफ़ी अच्छी कंपनी है एक्साइड और अमरा राजा बैटरी, बैटरी बनाने वाली कंपनी है। तो इसने भी काफ़ी अच्छा रिटर्न निकाल के दिया है। अगर हम मैक्सिमम चार्ट की बात करते हैं तो पैसे को 2000% का रिटर्न निकाल कर दे रखा है। उन्नीस सौ निन्यानवे में आई थी ये कंपनी। इसमें वोलेटाइजेशन बहुत अच्छे होता रहता है, लेकिन लंबे समय के विजन से ये कंपनी काफ़ी अच्छी है। अगर आप चाहो तो मैं इस पर लॉन्ग में डिटेल, डिटेल में वीडियो बना दूंगा। फिलहाल मैं इसमें एक न्यूज़ मिली थी तो मैं आपको बता देता हूँ। Exide collaborates with China for lithium ion cell manufacturing in India, ठीक है। तो एक्साइड इंडस्ट्री ने चाइना के साथ कोलाबोरेट किया है, पार्टनरशिप किया है, ठीक है। क्या किसके लिए? Tie with China sold with lithium ion cell. Lithium ion को बेचने के लिए चाइना के साथ इन्होंने पार्टनरशिप की है। तो डेफिनेटली पॉजिटिव न्यूज़ है, कंपनी अपनी पार्टनरशिप कर रही है अपने बिजनेस को बढ़ाने के लिए। तो जिसके पास इस शेयर है वो भी इसको लॉन्ग पर्पज़ के विजन से होल्ड कर सकते हैं। तो ठीक है दोस्तों, जो लोग मेरे वीडियो पर नए हैं प्लीज़ एक बार चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, और हाँ वीडियो अच्छा लगा हो तो बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिएगा ताकि आपके भाई को थोड़ा मोटिवेशन मिले। तो ठीक है दोस्तों, चलते हैं इसी के साथ अगले वीडियो, तब तक के लिए बाय।